सब्तम अध्याय ज्ञान विज्ञान योग प्रकृती का जो बोध है वह जान विज्ञान स्रिष्टी मध्य जो रम रहा उसका बोध ज्ञान भगवद भक्ति के साथ साथ ज्ञान भी मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक है ज्ञान दो प्रकार का होता है एक अध्यात्म ज्ञान दूसरा प्रकृत ज्ञान या विज्ञान इस अध्याय में भगवान द्वारा इन दोनों का वरणन किया गया है श्री कृष्ण भगवान अर्जन को कहते हैं मैं तेरे लिए विग्ञान सहित ग्ञान को संपूरनता से कहूंगा जिसको जान कर फिर और कुछ भी जानने योग्या शेश नहीं रहता जहां तक अध्यात्म ग्ञान की बात है भगवान कृष्ण कहते हैं कि हजारों मनुश्यों में कोई ही मनुश्य मेरी प्राप्ती के लिए यतन करता है और उन यतन करने वाले योगियों में भी कोई ही पुरुष मेरे को तत्व से जानता है यह ग्यान दो रूपों में है एक जिवात्मा का ग्यान दूसरा इश्वर का ग्यान प्रकृती का ग्यान अर्थात विज्ञान प्रकृती के ग्यान के विशे में भगवान संक्षेप से यहां बतलाते हैं रिथवी, जल, अगनी, वायू और आकाश तथा मन, बुद्धी और अहंकार ऐसे यह आठ परकार से विभक्त हुई इश्वर की प्रकृती है यह अपर प्रकृती कहलाती है यह आठ परकार के भेदों वाली अपरा प्रकृती अर्थात जड़ प्रकृती है जिवात्मा का ग्यान इस से दूसरी इश्वर की जीव रूप पर अर्थात चेतन प्रकृती जानो जिस चेतन प्रकृती द्वारा यह संपूर्ण जगत धारन किया जाता है ऐसा समझो कि संपूर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों अर्थात अपर और पर से ही उत्पत्ती वाला है परंतु इस से परे मैं अर्थात ईश्वर संपूर्ण जगत का उत्पत्ती तथा प्रले करने वाला हूँ हे धनन्जे मेरे से परे कुछ भी नहीं यह संपूर्ण जगत सूत्र में मनियों के सद्रिश मेरे में गुन्था हुआ है इसे भगवान विस्तार पूर्वक बतलाते हैं इश्वर अर्थात ब्रहम का ग्यान हे अर्जन जल में मैं रस हूँ चंद्रम और सूर्य में प्रकाश हूँ सर्व वेदों में ओंकार हूँ आकाश में शवद और पुर्षों में पुर्षत्व हूँ मैं पृत्वी में पवित्र गंध अगनी में तेज और संपूर्ण भूतों में जीवन हूँ तपस्वियों में तप हूँ हे अर्जुन तु संपूर्ण भूतों का सनातन कारण मेरे को ही जान मैं बुद्धि माननों की बुद्धी हूँ और तपस्वियों का तेज हूँ हे भरत श्रेष्ठ मैं बलवानों का काम और राग से रहित बल हूँ मैं सब भूतों में धर्म के अनकूल अर्थात शास्तर के अनकूल काम हूँ जो सत्वगुन से उत्पन होने वाले भाव हैं और जो रजवगुन से तथा तमगुन से उत्पन होने वाले भाव हैं उनको तु मेरे से ही होने वाले हैं ऐसा जान परन्तु उन में मैं या वे मेरे में नहीं है गुणों के कारे रूप, अर्थात, सात्विक, राजस, तामस इन तीनों प्रकार के भावों से यह सब संसार मोहित हो रहा है इसलिए इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को तत्व से नहीं जानता क्योंकि यह दैवी, अर्थात, अलावकिक और अति अद्भुत त्रिगुण मैं मेरी माया बड़ी दुस्तर है परन्तु जो पुर्ष मेरे को ही निरंतर भजते हैं और मेरी शर्ण में हैं वे इस माया का उलंगन कर जाते हैं इश्वर भक्ति हे अर्जुन उत्तम कर्म करने वाले चार परकार के भक्त जन मुझे भजते हैं एक आर्थ दो जिग्यासु तीन अर्थार्थी चार ग्यानी उन में नित्य मेरे में एकी भाव से स्थित हुआ अनन्य प्रेम भक्ति वाला ग्यानी अति उत्तम है क्योंकि ग्यानी को मैं अत्यंत प्रिया हूँ और वह ग्यानी मेरे को अत्यंत प्रिया है वे सब ही उदार हैं परंतु ग्यानी तो साक्षात मेरा स्वारूप ही है ऐसा मेरा मत है क्योंकि वह स्थिर बुद्धी ग्यानी भक्त अति उत्तम गति स्वारूप मेरे में ही अच्छी तरह स्थित है बहुत जन्मों के अंत में तत्व ग्यान को प्राप्ट हुआ ग्यानी सब कुछ वासुदेव ही है इस परकार जान मुझे प्राप्त होता है ऐसा महात्मा दुरलब है अन्य जन अपने स्वभाव से प्रेरे हुए उन उन भोगों की कामना से भ्रष्ट हुए उस नियम को धारना करके अन्य देवताओं को भजते है प्रंतु जो जो सकामी भक्त जिस जिस देवता के स्वरू रूप को श्रद्धा से पूजना चाहता है उस उस भक्त की मैं उस उस ही देवता के प्रती श्रद्धा को स्थेर करता हूँ वह पुरुष उस श्रद्धा से युक्त हुआ उस देवता के पूजन की चेश्टा करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किये उन इच्छित भोगों को निसंदेह प्राप्त होता है परंतु उन अल्प बुद्धी वालों का वह फल नाशवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त मेरे को प्राप्त होते हैं भगवान को ना पूज कुछ पुरुष अन्या देवताओं को पूजते हैं इसका कारण भगवान स्वयम अपने मुखारविंद से कथन कर रहे हैं कि बुद्धी ही इन पुरुष मेरे अनुत्तम अर्थाद जिससे उत्तम और कुछ भी नहीं ऐसे अविनाशी परम भाव को तत्तों से ना जानते हुए मुझ सचिदानंद घन प्रमात्मा को मनुश्य की भानती एक विक्ती मानते हैं इसका भी कारण है क्योंकि अपनी योग माया से छिपा हुआ मैं सब को प्रत्यक्ष नहीं होता हूँ इसलिए यह अग्यानी मनुश्य मुझ जन्म रहित अविनाशी परमात्मा को तत्तों से नहीं जानता है हे अरजुन पूर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भूतां को मैं जानता हूँ परन्तु मेरे को कोई भी शर्द्धा भक्ती रहित पुरुष नहीं जानता है हे अरजुन संसार में इच्छा और द्वेश से उत्पन हुए सुख दुख आदी द्वंदों से मुक्त हुए और द्रड निश्चे वाले पुरुष मेरे को सब प्रकार से भजते हैं जो मेरे शर्ण होकर जरा और मरन से छूटने के लिए यतन करते हैं वे पुरुष उस ब्रह्म को तथा संपूर्ण अध्यात्म ग्यान को और संपूर्ण कर्म ग्यान को जानते हैं जो पुरुष अधि भूत अर्थात प्रकृती और अधि दैव अर्थात जिवात्मा और अधियग्य अर्थात निश्काम कर्म इन सभी के सहित मेरे को अर्थात ब्रह्म को जानते हैं वे युक्त चित ग्यान वान पुरुष ब्रह्म को प्राप्त होते हैं शिरी प्रभुजी से गीता में उपर वरनित प्रकृती अर्थात अधि भूत जिवात्मा अधि दैव और ब्रह्म के वारेश्रवन कर पंडित ने जिग्यासा प्रकट की कि इस ग्यान विज्यान को मैं आप से और विस्थार से सुनना चाहता हूँ तो शिरी प्रभुजी ने उत्तर दिया कि वास्तव में यहाँ परमगूड ग्यान है और अगले अध्याय में अर्जुन ने भी भगवान से ऐसे ही जिग्यासा प्रकट की थी हम भगवान क्रिशन के शब्दों में ही इसका विस्तित वर्णन श्रवन करेंगे एते शिरिमत भगवद गीता दिव्ययोग शास्तर का ज्यान विज्यान योग नाम सप्तम अध्याय